आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। सबसे पहले मुख्य समाचार। उत्साह और जुनून के साथ देश भर में आज से शुरू हुआ हर घर तिरंगा अभियान। राष्ट्रमंडल खेलों में भाग लेने वाले खिलाड़ियों से निज निवास में प्रधानमंत्री ने की चर्चा। धार जिले के कारम बांध से जल रिसाव रोकने के लिए प्रयास हुए तेज। और भोपाल में आयोजित होगा राष्ट्रीय विज्ञान फिल्म महोत्सव। अब समाचार विस्तार से। देश भर में आज से हर घर तिरंगा अभियान शुरू हो गया है। प्रदेश के सभी जिलों में नागरिक हर्षोल्लास के साथ अपने घरों पर तिरंगा फहरा रहे हैं। गृह मंत्री अमित शाह ने आज हर घर तिरंगा अभियान के अंतर्गत नईदिल्ली स्थित आवास पर राष्ट्रीय ध्वज फहराया। भारत की स्वतंत्रता की पचहत्तरवीं वर्षगांठ को चिन्हित करने के लिए आजादी का अमृत महोत्सव पंद्रह अगस्त तक चलेगा। वहीं मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज भोपाल के जुमेराती डाकघर परिसर में तिरंगा फहराकर हर घर तिरंगा अभियान का शुभारंभ किया। जुमेराती डाकघर वो स्थान है जहां भोपाल रियासत के स्वतंत्र भारत में विलय के आंदोलन के समय झंडा फहराया गया था। इसके बाद ही भोपाल रियासत का भारत संघ में विलय हुआ था। आजादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर मुख्यमंत्री श्री चौहान ने सभी प्रदेशवासियों से अपने घर, कार्यालय, संस्था, सार्वजनिक स्थान आदि पर राष्ट्रीय ध्वज फहराने का आग्रह किया है। नर्मदापुरम जिले में देश प्रेम की भावना से ओतप्रोत कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। वहीं टीकमगढ़ में केंद्रीय मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार के नेतृत्व में तिरंगा यात्रा निकाली गई। गुना जिले में पदयात्रा रैली का आयोजन किया गया। उधर बैतूल जिले में तीन लाख अठहत्तर हजार घरों में तिरंगा फहराने का लक्ष्य रखा गया है। आजादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में चलाए जा रहे हर घर तिरंगा अभियान का जोश और जुनून पूरे मध्यप्रदेश में देखने को मिल रहा है। आगर मालवा जिला प्रशासन द्वारा भव्य तिरंगा रैली निकाली गई, जिनमें जनप्रतिनिधि, अधिकारी, कर्मचारी, विद्यार्थी और सैकड़ों गणमान्य नागरिक शामिल हुए। खुली जीप में कलेक्टर और पुलिस अधीक्षक हाथ में तिरंगा ध्वज लिए हुए थे। खजुराहो में केंद्रीय पर्यटन और संस्कृति मंत्री जी किशन रेड्डी ने तिरंगा यात्रा को हरी झंडी दिखाई और स्वयं बाइक रैली में भी शामिल हुए। सांसद विष्णुदत्त शर्मा भी बाइक रैली में शामिल हुए। यहां पुरातत्व विभाग द्वारा नवनिर्मित फैसिलिटेशन सेंटर में पंद्रह मीटर लंबा ध्वज फहराया गया। इंदौर रेलवे स्टेशन में राज्य की पर्यटन संस्कृति आध्यात्म मंत्री उषा ठाकुर ने तिरंगा लहराया और वहां उपस्थित जनों को राष्ट्रभक्ति, राष्ट्र सेवा की शपथ दिलाई। जबलपुर में दिव्यांग और वृद्धजन भी उत्साह के साथ तिरंगा यात्रा में शामिल हुए। सीहोर नगरपालिका परिषद ने रविन्द्र सांस्कृतिक भवन में तीस फीट ऊंचा तिरंगा फहराया। रतलाम में विधायक चैतन्य कश्यप ने पद्मश्री डॉक्टर ईला जोशी के घर तिरंगा लगाकर हर घर तिरंगा अभियान का शुभारंभ किया। सागर में महापौर संगीता तिवारी ने अटल पार्क से अभियान का शुभारंभ किया। शहडोल में जिला व्यापारी संघ और कांग्रेस कमेटी ने तिरंगा रैली निकाली। खंडवा के औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान द्वारा तिरंगा यात्रा रैली निकाली गई।
प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा है कि खेलों में भारत न केवल ऐतिहासिक रूप से उल्लेखनीय प्रदर्शन कर रहा है, बल्कि उन क्षेत्रों में भी शानदार प्रदर्शन कर रहा है जिनमें पहले उसकी कोई पहचान नहीं थी। हाल ही में बर्मिंघम में आयोजित राष्ट्रमंडल खेलों में भाग लेने वाले भारतीय दल को अपने आधिकारिक आवास पर संबोधित करते हुए श्री मोदी ने कहा कि भारतीय नागरिक पूरी रात जागकर अपने खिलाड़ियों की जीत के लिए अपना समर्थन व्यक्त करते रहे और प्रार्थना करते रहे। उन्होंने कहा कि खेलों में इस बढ़ती रुचि का श्रेय खिलाड़ियों के शानदार प्रदर्शन को दिया जा सकता है। श्री मोदी ने कहा कि उन्हें हमेशा राष्ट्रमंडल खेलों में भाग लेने वाले खिलाड़ियों की क्षमता पर पूरा भरोसा था और देश आज उनकी सफलता का जश्न मना रहा है। प्रधानमंत्री ने कहा कि आज युवाओं में खेल के सभी क्षेत्रों में रुचि बढ़ रही है। राष्ट्रमंडल खेलों में पहली बार भाग लेने वाले इकतीस खिलाड़ियों ने पदक जीते। समाचारों में वक्त है ब्रेक का।
अब हर घर की छत पर शान से फहरेगा तिरंगा। गुनगुनाए जाएंगे नव विकास के गीत। आन बान शान का प्रतीक राष्ट्रध्वज तिरंगा। आइए आजादी के अमृत महोत्सव के पावन अवसर पर इस स्वाधीनता दिवस हर घर फहराते हैं तिरंगा और लेते हैं भव्य और सशक्त भारत के निर्माण का संकल्प।
आइए हर घर फहराएं तिरंगा।
ब्रेक के बाद समाचारों में आपका एक बार फिर स्वागत है। धार जिले के कारम बांध में जल रिसाव को रोकने के प्रयास तेज हो गए हैं। धार जिले के बारह और खरगोन जिले के छह गांव सहित कुल अठारह गांव खाली करवाकर ग्रामीणों को सुरक्षित स्थानों पर भेजा गया है। जल रिसाव को रोकने के लिए सेना के जवान भी जुट गए हैं। जल संसाधन मंत्री श्री तुलसीराम सिलावट ने बांध निर्माण में हुई गड़बड़ी की जांच के लिए विशेषज्ञों की कमेटी गठित करने के आदेश दिए हैं। वहीं मुख्य विपक्षी दल कांग्रेस ने भी अनेक विधायकों का जांच दल बनाया है। संभागायुक्त पवन शर्मा ने बताया कि बांध की जल निकासी के लिए नहर बनाने का कार्य शुरू कर दिया गया है। चैनल क्रिएट करने के लिए मशीनें लगाई गई हैं, जिससे वाटर सेफली निकाला जा सके। गौरतलब है कि 304 करोड़ रुपए की लागत की निर्माणाधीन कारम परियोजना का भूमिपूजन चार वर्ष पहले किया गया था। अब तक इस परियोजना में 100 करोड़ रुपए खर्च किए जा चुके हैं। बारहवां राष्ट्रीय विज्ञान फिल्म महोत्सव 22 से 26 अगस्त तक भोपाल के रविन्द्र भवन में आयोजित होगा। आज मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने महोत्सव का पोस्टर लोकार्पित किया। विज्ञान प्रसार और मध्यप्रदेश विज्ञान तथा प्रौद्योगिकी परिषद के संयुक्त तत्वावधान में आयोजित महोत्सव के लिए इकहत्तर फिल्मों का प्रदर्शन किया जाएगा। समन्वयक निमेश कपूर ने आकाशवाणी को बताया कि 25 विज्ञान फिल्म पुरस्कार भी प्रदान किए जाएंगे। महोत्सव का उद्देश्य विज्ञान, प्रौद्योगिकी, नवाचार, ऊर्जा, पर्यावरण, चिकित्सा, कृषि और पारंपरिक ज्ञान को फिल्मों के माध्यम से प्रोत्साहित करना है। परिषद के महानिदेशक प्रोफेसर अनिल कोठारी ने कहा है कि प्रदेश में विज्ञान, संस्कृति, पर्यावरण, प्रकृति और नवाचार पर आधारित फिल्मों और शोध कार्य को बढ़ावा दिया जा रहा है। शीघ्र ही फिल्म निर्माण और प्रशिक्षण का कार्यक्रम प्रारंभ किया जाएगा। जनजातीय लोगों की समस्याओं का हल फिल्मों के माध्यम से खोजा जाएगा। मध्यप्रदेश में फिल्म फेस्टिवल की शुरुआत के साथ ही क्रिएटिव लर्निंग सेंटर भी बनाए जाएंगे। परिषद के वैज्ञानिक और JANSAMPARK अधिकारी विकास शेंडे ने बताया है कि महोत्सव में प्रवेश निःशुल्क रखा गया है। आमजन यहां पहुंचकर महोत्सव में शामिल होकर विज्ञान से जुड़े विषयों से परिचित हो सकते हैं। मध्यप्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश रवि वी मलिमथ ने आज परिवार सहित मध्यप्रदेश जनजातीय संग्रहालय भोपाल का भ्रमण किया। उन्होंने संग्रहालय की विभिन्न दीर्घाओं, चित्र प्रदर्शनी, चिन्हारी सोवेनियर शॉप और पुस्तकालय लिखंदरा का अवलोकन किया। संग्रहालय की दीर्घाओं और उनमें जनजातीय समुदाय के वाचिक और कला परंपरा के बेहतर प्रदर्शन तथा कलात्मक संयोजन की प्रशंसा की। उन्होंने कहा कि संग्रहालय ज्ञानवर्धक और विचार प्रेरक है। कलाकारों और संग्रहालय निर्माण में योगदान करने वाले व्यक्तियों को बधाई, जिन्होंने संग्रहालय निर्माण का कार्य किया। इस संग्रहालय को कम समय में समझना और देखना संभव नहीं है। उन्होंने शलाका अट्ठाईस प्रदर्शनी में गोंड चित्रकार जयप्रकाश धुर्वे के चित्रों की प्रदर्शनी का अवलोकन किया और चित्रकार जयप्रकाश धुर्वे से उनकी कला यात्रा पर भी चर्चा की। मध्यप्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम आय का स्रोत बढ़ाने के लिए निजी कंपनियों की तर्ज पर टैक्सियां प्रारंभ करेगा। इसके तहत अब ओला और उबर टैक्सी की तर्ज पर टैक्सी चलाई जाएगी। इससे न केवल पर्यटकों को राहत मिलेगी बल्कि विभाग का राजस्व भी बढ़ेगा, जिसकी सारी तैयारी कर ली गई है। शुरुआत नवंबर से की जाएगी। इसका उपयोग आम नागरिक के साथ ही पर्यटक भी कर सकेंगे। अब कुछ समाचार संक्षेप में। रायसेन जिले में 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस पूरे हर्षोल्लास के साथ मनाया जाएगा। मुख्य समारोह होमगार्ड परेड ग्राउंड में आयोजित किया जाएगा। बैतूल में प्रतिवर्ष भुजरिया त्योहार पर बैल बाजार में राज्य स्तरीय कुश्ती आयोजित की गई। प्रतियोगिता में भोपाल के राजीव ने विजय हासिल की। सतना शहर में भारी बारिश से जलभराव की स्थिति बनी है। कलेक्टर अनुराग वर्मा और नगर निगम आयुक्त ने जल निकासी के उचित प्रबंध करने के निर्देश दिए। शहडोल जिले में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति वर्ग की छात्रवृत्ति में गड़बड़ी के मामले में कलेक्टर ने दो संस्थाओं से राशि वसूली के आदेश दिए हैं। रतलाम में प्रतापनगर रेलवे फाटक पर अंडरपास की मांग को लेकर क्षेत्रीय पार्षद और रहवासी विधायक चैतन्य कश्यप को पत्र सौंपा। शहडोल जिले के शेष रहे तीन नगरीय निकाय शहडोल, बुढ़ार और जयसिंह नगर के वार्डो की आरक्षण प्रक्रिया पूरी कर ली गई है। इस BULLETIN में इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।